हेलो फ्रेंड्स तो आज की वीडियो में आज हम क्या करने वाले हम हम एक s3 bucket क्रिएट करेंगे और उसे एज अ फोल्डर हम server पे treat करने वाले तो चलिए मैं आपको s3 को मेरे, मैंने अभी ubuntu का EC2 instance बनाया तो इसे हम कनेक्ट कर लेते हैं पहले। तो मैंने यहाँ पे मेरे server पे सक्सेसफुली लॉगिन कर लिया है यहाँ पे। हमें क्या करना है, हम अभी एक s3 bucket create करेंगे और उसे एज अ folder मतलब server पे भी वो प्रेजेंट रहना चाहिए और s3 bucket में भी वो डेटा सारा प्रेजेंट रहना चाहिए। तो चलिए मतलब हम s3 bucket को हम हमारे local folder पे हम एज मैप करने वाले तो यहाँ पे क्रिएट बकेट पे क्लिक कर देना। मतलब मैं अभी मेरे माउंटिंग के लिए एक बकेट क्रिएट कर रहा हूँ। S3 bucket test S three इसका नाम रख देता हूँ। मैं एज it is जो सेटिंग है वो बाय डिफ़ॉल्ट एज हमारा बकेट जो रहेगा वो प्राइवेट रहेगा। क्रिएट बकेट पे मैं क्लिक कर देता हूँ। तो हमारे यहाँ पे S three bucket test S three नाम का बकेट हमने अभी सक्सेसफुली हमने यहाँ पे क्रिएट कर लिया है। तो हमें क्या करना है, ये जो बकेट है एज ए लोकल मतलब मैप होना चाहिए। मतलब हमें कोई भी ऐसा लिनक्स का स्टोरेज पर परचेज करने की कोई भी ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए। हम हम सिर्फ इस s3 bucket को हम local folder पे वहाँ पे मैप करने वाले। तो चलिए हम server पे हमें कुछ पैकेजेस हमें इंस्टॉल करने पड़ेंगे, वो पहले हम इंस्टॉल कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक नोट बना के रखा है जो पैकेजेस हमें चाहिए इसमें, उसमें मैंने कमांड्स यहाँ पे ऐड कर दिए। तो हमें पहले क्या करना है, fuse नाम का पैकेज है वो हमें इंस्टॉल करना है। ये यूटिलिटी है s3fs जो हमारे s3 bucket को एज ए local folder मतलब मैप कर देती है। जिससे एक इस टेक्निक से हम क्या कर सकते हैं, हमारे स्टोरेज कॉस्ट हम कम कर सकते हैं। मतलब फॉर एग्जांपल हम अभी हमारा जो EBS का स्टोरेज है उसका प्राइस हम कर, कम करके हम s3 पे सारा हमारा डेटा मूव कर सकते हैं। मतलब हमने दो पैकेजेस अभी इंस्टॉल कर लिए, s3fs और S three Y F S three fuse. Third step क्या है, हमें हमारा हम इसके हमें क्या चाहिए उसके लिए एक एक्सेस की और सीक्रेट एक्सेस की चाहिए। आपके आप, आपके AWS के IAM user को रहती है जिसको s3 का एक्सेस है वो हमें सीक्रेट एक्सेस की और सीक्रेट एक्सेस की चाहिए। तो चलिए वो हम पहले क्रिएट कर लेते हैं। उसके लिए हमें हमें क्या करना है, vi यहाँ पे कमांड है मैंने, जो हमारा फाइल का नाम रहेगा वो dot password S three F S ऐसा रहेगा। ये आप देख सकते हैं dot pass W then hyphen and S three F S. और इस फाइल के अंदर आपको क्या करना है, आपकी एक्सेस की, जिसको s3 bucket का एक्सेस है वो डालनी है। उसके बाद सेमी कॉलम देना है और उसके बाद आपको सीक्रेट एक्सेस की वहाँ पे ऐड कर देनी है और उसे सेव कर देना है। तो चलिए एक फोल्डर फोल्डर क्रिएट कर देते हैं M K D I R S three mount folder इसका नाम देते हैं। तो मैंने फोल्डर क्रिएट, इस फोल्डर को मुझे मैप करना है, इस S3 Mount folder को मैप करना है s3 bucket के लिए। तो चलिए अभी हम कोई भी आप फोल्डर का नाम दे सकते हैं, मैंने सिर्फ इसका नाम s3 Mount folder ऐसा रख दिया है यहाँ पे। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, पहले हम उस जो हमने भी फाइल बनाई उसकी परमिशन चेंज करते हैं डॉट पासवर्ड की, chmod six zero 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 then dot password s three F S. तो हमने परमिशन उसको सिर्फ रूट यूजर को दे दी है, मतलब अदर्स को उसकी परमिशन हमने अभी नहीं दी है। नेक्स्ट स्टेप हमारा रहेगा कि हमें क्या करना है, हमें इस फोल्डर को भी मैप कर लेना है। तो इसके लिए आपको कमांड है s3fs, then आपका बकेट का नेम और फोल्डर का नेम। बकेट का नेम आपको यहाँ पे AWS के कंसोल पे आपको यहाँ पे मिल जाएगा bucket-name. आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ वहाँ पे बकेट का नेम आपको ऐड कर देना है और यहाँ पे फोल्डर का नेम जो हमने अभी क्रिएट किया है s3 Mount folder. अभी ये बाकी के पैरामीटर क्या है, हाइपोन ओ मतलब अभी मैं आपको दिखा देता हूँ, ए हम रिमूव कर देते हैं अभी के लिए और मैं यहाँ पे Mount कर देता हूँ और आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं फोल्डर यहाँ पे है ना s3 Mount folder, इसको अभी परमिशन कौन से कौन से रीड राइट एग्जीक्यूट है। तो चलिए हम अभी उसके अंदर चले जाते हैं C D S three mount folder के अंदर। I think मेरा पासवर्ड वो गलत है, I think मैं I am पे जाके उसे एक्टिवेट कर देता हूँ। मेरा जो सीक्रेट एक्सेस की वो अभी मैं I think dis, dis, disable रहेगी, तो इस वजह से हमें वो सक्सेसफुली माउंटिंग हमारा नहीं हुआ है वहाँ पे। तो चलिए वो हम पहले चेंज कर देते हैं। यहाँ पे मैं इसका मैं एक्सेस की मैंने, और यहाँ पे आपको सिर्फ मेरा ये यहाँ पे देख सकते हैं मेरा अभी इनएक्टिव है, तो इस वजह से वो सक्सेसफुली माउंटिंग नहीं हुआ है, तो इसे मैं एक्टिव कर देता हूँ मेरे एक्सेस की। आपको भी चेक करना है कि आपकी सीक्रेट एक्सेस की एक्टिव है क्या नहीं। सेम कमांड हम फिर से एग्जीक्यूट कर देते हैं यहाँ पे, बैक पे चले जाते हैं, बैक पे, और यहाँ पे एग्जीक्यूट कर देते।
तो आप देख सकते हैं अभी मेरा सक्सेसफुली यहाँ पे एग्जीक्यूट हो चुका है और यहाँ पे सिर्फ उसको रूट यूजर की परमिशन मिली, मिल गई। तो हमने वो लास्ट में एंड में दो पैरामीटर दिए थे, हाइपन ओ और हाइपन ओ umask, जिससे कि हम अदर यूजर को भी इसकी परमिशन दे सकते हैं। अभी हम चेक कर लेते हैं कि हमारा माउंटिंग सक्सेसफुली हुआ है कि नहीं। तो आपको क्या करना है, C D S three mount folder के अंदर चले जाना है और वहाँ पे एक सिंपल सा फाइल बनाता हूँ मैं वी आई के अंदर A W S TerraByte dot dot नाम की फाइल बनाता हूँ, ए डब्ल्यू एस टेराबाइट, और उससे मैं इसमें मैं कुछ भी डेटा ऐड कर देता हूँ। फॉर एग्जांपल मैंने इसे कुछ भी लिख दिया यहाँ पे और यहाँ पे मुझे सेव कर दिया यहाँ पे। अभी मेरे इस फोल्डर के अंदर एक file A W S TerraByte. अब हम ए डब्ल्यू एस पे जाके चेक करते हैं, s3 bucket पे चले जाते हैं और इधर भी क्रिएट होना चाहिए वो फाइल। सो हमारा ए वाला बकेट है सेकंड वन, अभी अभी हमने क्रिएट किया ट्वेंटी अगस्त को। तो यहाँ पे देख सकते हैं सक्सेसफुली मैंने यहाँ पे लोकल पे मैंने फाइल बनाया और ऑटोमेटिकली वो सिंकअप हो गया s3 bucket में। अब मैं यहाँ पे s3 bucket पे एक फाइल, फाइल अपलोड कर देता हूँ, ऐड फाइल्स पे क्लिक कर देता हूँ, डाउनलोड्स में से मैं कौन सी भी वहाँ पे फाइल ऐड कर देता हूँ। फॉर एग्जांपल मैंने अभी मेरा ये टेस्ट वाला फाइल अपलोड कर दिया, मेरा क्रेडेंशियल्स वाला, और यहाँ पे अपलोड पे क्लिक कर दिया। वो मतलब अभी हमारे s3 bucket में टोटल कितने ऑब्जेक्ट्स है, दो ऑब्जेक्ट्स है। अभी ये जो मैंने अभी अपलोड किया है S P test dot की एक्सेस की डॉट सी एस वी, वो मुझे लोकल भी, भी दिखना चाहिए। तो यहाँ पे एल एल कर देते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं एक सक्सेसफुली हमारा s3 का और लोकल फोल्डर का सक्सेसफुली सिंकअप हुआ है। ये यहाँ पे लोकल फोल्डर का कोई भी स्पेस नहीं ले रहा है, तो आपको यहाँ पे दिखेगा D F hyphen H H T. तो आप देख सकते हैं इसकी फाइल सिस्टम भी अलग है और ये लोकल फोल्डर लोकल से ये जो हमारा स्टोरेज है उसका कोई भी उसका यूज़ नहीं कर रहा है। ये सारा जो डेटा है वो हमारा s3 bucket पे यहाँ पे सक्सेसफुली यहाँ पे स्टोर हो रहा है। तो मतलब हमारे s3 bucket का s3 bucket को हमने लोकल फोल्डर के हमने सक्सेसफुली Mount कर दिया। तो Unmount करना है तो आपको ये कमांड रहेगी ये यूजर हाइपन यू और आपके बैक में चले जाते हो Unmount करना हो तो ये यूजर हाइपन ओ और s3 आपके बकेट फोल्डर का नाम।
यहाँ पे देखिए सक्सेसफुली यहाँ पे Unmount हो चुका है। अभी इसके अंदर चले जाके चेक कर देते हैं, कोई भी डेटा प्रेजेंट नहीं है, मतलब ये सक्सेसफुली Unmount हो चुका है। यहाँ पे s3 पे जाके चेक कर देते हैं, s3 में वो डेटा प्रेजेंट रहेगा आपका, लेकिन लोकल से Unmount कर दिया तो वो सक्सेसफुली Unmount हो चुका है। अभी हम डिफरेंस समझ लेते हैं कि इस कमांड में और उस कमांड में डिफरेंस क्या है। हम जब as it is without a दो ऑप्शन हम जब भी कमांड को एक कमांड एग्जीक्यूट करते थे तो हमारा जो folder रहता है local folder को, उसको सिर्फ हम सिर्फ जो है ना रूट यूजर को परमिशन वहाँ पे मिल जाती है। लेकिन हमें all other users like for example आपका वेब server है, अपाची को वो ऑब्जेक्ट एक्सेस करने हैं, तो उसके लिए हमने पैरामीटर यहाँ पे ऐड कर दिए। तो उसके लिए आपको और एक चेंजेस करना पड़ेगा, तो मैं वो भी आपको दिखा देता हूँ। एक कॉन्फ़िगरेशन फाइल है ये इस यूटिलिटी की, fuse utility की, तो वहाँ पे जाके यूज़र अलो अदर्स इसको आपको इनेबल कर देना है, मतलब बाकी के सारे यूज़र है वो, वो इस जो भी फाइल्स रहेंगे s3 Mount के उसे एक्सेस कर सकेंगे। तो चलिए फिर से एक बार फिर से ये वाली कमांड एग्जीक्यूट कर देते हैं, Mount कर देते हैं फिर से। यहाँ पे हमारा फिर से बकेट का नेम जो हमने अभी बनाया है वो वाला, यहाँ के folder का name S three mount folder, same folder को मैप करें। और umask मतलब umask की वैल्यू हम जीरो टू टू क्यों रख के रख रहे हैं, क्योंकि हमें सिर्फ सेवन फाइव फाइव की परमिशन यहाँ पे दे देनी है, तो इस वजह से हमने umask value zero zero two two रखी है। आपको फुल परमिशन देनी है तो umask की वैल्यू जीरो जीरो चार बार जीरो दे देना है उसको। यहाँ पे एंटर कर देते हैं सी डी, यहाँ पे देख सकते हैं उसने बराबर से परमिशन यहाँ पे दे दी है उसको सेवन फाइव फाइव की। सी डी के अंदर चले जाते हैं s3 Mount folder के, तो यहाँ पे देख सकते हैं दो हमारे फाइल्स यहाँ पे प्रेजेंट थे जो हमारे s3 bucket में यहाँ पे ऑलरेडी थे। मतलब हमारा माउंटिंग यहाँ पे सक्सेसफुली हो रहा है। हम लोकल पे भी जो फाइल बना रहे हैं वो s3 में दिख रही है, s3 में जो फाइल अपलोड कर रही है वो हमारे local folder पे दिख रही है। तो आपको स्टोरेज के प्राइसिंग बढ़ा कम करना है, मतलब आप server पे आपका जो स्टोरेज है उसके आप प्राइसिंग कम करना चाहते हैं तो या इस टेक्निक से आप अपना सारा डेटा है वो s3 bucket पे सक्सेसफुली आप स्टोर कर सकते हो। तो आज के वीडियो में आज हम इतना ही देखने वाले थे। इससे आप के s3 bucket को आप लोकली मैप कर सकते हैं। तो वीडियो कैसा लगा और ये भी आप ध्यान में रख देना इस ए वाली कमांड, इससे कि आपको अदर्स यूज़र को भी वो ऑब्जेक्ट एक्सेसिबल रहेंगे। और कोई भी डाउट है, कोई भी इशू आप फेस करो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना ड्यूरिंग the your, जब भी आप इसका डेमो या प्रोडक्शन पे इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं तो कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और thank you for the watching the video.